घर में जब गेस्ट आएँ तो कुछ स्पेशल बनाने का मन होता है और ऐसे में मशरूम और पनीर बेस्ट ऑप्शंस होते हैं। और मशरूम में अगर आप BOTI MUSHROOM बना के गेस्ट को खिलाते हैं तो यकीन मानिए उनको बहुत पसंद आने वाला है। हेलो माई करछी से कलम तक फैमिली, मैं हूँ रचना और आपकी स्पेशल डिमांड पे मैं आपसे शेयर कर रही हूँ शादियों और पार्टियों में कंपलसरी बनने वाला डिश, वो है BOTI MUSHROOM. इसकी सबसे खास बात यह है कि ये घर के किचन में अवेलेबल इंग्रेडिएंट से ही बनते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से बनते हैं। हाँ, टाइम ज़रूर इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है। तो मैंने यहाँ पे बनाया है आठ लोगों के लिए BOTI MUSHROOM. आठ लोगों के लिए BOTI MUSHROOM बनाने के लिए मैंने लिए पाँच पैकेट मशरूम के। मशरूम को जब भी बनाएं तो ध्यान रखें उसके ऊपर का लेयर जो छिलका होता है ना, उसे छील लें। इसलिए मैंने आपसे उसे छीलने का तरीका भी शेयर कर दिया है। छीलने के बाद जो बड़े-बड़े साइज़ के मशरूम हैं उनको दो टुकड़ों में कट कर लें। इससे फ़ायदा ये होता है कि अंदर तक मसाले जो है वो भिन जाते हैं। नॉर्मली शादियों और पार्टियों में खड़े-खड़े से मशरूम बनाए जाते हैं। फिर एक बर्तन में गर्म पानी और थोड़ा सा नमक डाल के ढक करके इसको पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो मैंने इसको ढक दिया है, पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ दिया। तब तक मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच सरसों का तेल गर्म होने के लिए छोड़ा है। और जो मशरूम हमने थोड़ा सा नमक और पानी डाल के छोड़ा था उसको छान लिया पानी को और थोड़े-थोड़े मशरूम करके फ्राई करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले मैंने थोड़े से मशरूम डाल दिए हैं, इसमें कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ इसको तेज़ फ्लेम पे हमें फ्राई करना है। जब आप फ्राई करेंगे तो मशरूम पानी छोड़ेगा और आप जब पानी छोड़ के वो पानी सूख जाएगा उसके बाद आपको ये मशरूम बाहर निकाल लेना है और फिर बाकी मशरूम भी इसी तेल में डाल के आपको फ्राई कर लेना है। इसके बाद एक पैन चढ़ाइए, पैन में भी डालिए बड़े चम्मच से एक चम्मच सरसों का तेल या रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसकी मात्रा कम भी कर सकते हैं, एक चम्मच में, छोटे चम्मच से भी ये काम हो सकता है। तो जब ये तेल गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले इसमें डालेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और बहुत अच्छा टेस्ट बढ़ाता है मशरूम की ग्रेवी का। दो बड़ी इलायची, साथ ही साथ इसमें मिलाएंगे दो तीन से तीन छोटी इलायची। ये कुछ एक्स्ट्रा खड़े मसाले हैं जो BOTI MUSHROOM में इस्तेमाल किया जाता है और शादियों और पार्टियों में जो बनता है ना उसमें ये कंपलसरी रूप से डाला जाता है। फिर चार पांच लौंग और थोड़ा सा शाह ज़ीरा, खड़ा जो शाह ज़ीरा होता है वो डाला है। शाह ज़ीरा ऑप्शनल है, ये मैंने अपनी Recipe में ऐड किया, आप चाहें तो ही डालें। बाकी दालचीनी, लौंग, बड़ी इलायची और छोटी इलायची बिल्कुल कंपलसरी है। तो हम अपने मसालों के डब्बों को खोलिए और फटाफट से ये मसाले डालिए। पाँच पैकेट मशरूम के लिए पाँच बड़े साइज़ का प्याज काट लिया था, दो बड़ी लहसुन की कलियां छील ली थी। लहसुन का जो गांठ होता है पूरा दो गांठ, उसकी सारी कलियाँ डाली और एक बड़ा टुकड़ा अदरक काट करके इसमें डाल दिया। अब इसको हम पाँच से सात मिनट के लिए लाइट ब्राउन होने तक तेज़ फ्लेम पे ही भून लेंगे। इसका फ़ायदा क्या होता है, एक तो ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है, बिल्कुल फाइव स्टार होटल वाली ग्रेवी, शादियों पार्टी वाली ग्रेवी। दूसरा, मसाले भुनने में समय ज़्यादा नहीं लगता क्योंकि प्याज ऑलरेडी पहले से भुने होते हैं। और तीसरा, ग्रेवी बहुत गाढ़ी बनती है। तो अब ये भुन गए हैं, अब इसको निकाल करके ठंडा होने के लिए दो मिनट के लिए छोड़ दिया। तब तक मिक्सी के जार में दो टमाटर काट के डाल दिए, टमाटर बिल्कुल लाल लाल। और अब जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और लौंग को भुना था वो इसमें डाल देंगे और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट तैयार करने में आपको पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बिना पानी के ये बहुत अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाता है। दूसरे तरफ गैस पे बाकी जो मशरूम है वो भी फ्राई हो रहे हैं, क्योंकि एक राउंड में सारा मशरूम फ्राई नहीं किया जा सकता था, इसलिए तीन राउंड कम से कम मशरूम को फ्राई करने में लगते हैं, तो समय की बचत हो जाती है। अब ये देखिए मसाले का पेस्ट भी तैयार हो गया। अब चढ़ाते हैं कुकर। तो कुकर चढ़ाया है और कुकर में फिर से डालेंगे रिफाइंड ऑयल और साथ ही साथ रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर देने के लिए इसमें मिलाएंगे एक से डेढ़ चम्मच घी। यहाँ मैं आपको बताऊं कि अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब कि आपको ये Recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से शेयर ज़रूर करिएगा। और साथ ही साथ इसे एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको पक्का मैं बता सकती हूँ कि आपको ये Recipe बहुत पसंद आएगी, आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगी। एक और बात मैं आपको रिमाइंडर लगा दूँ कि आप जब मशरूम फ्राई कर रहे हैं तो जब मशरूम फ्राई हो जाए उसी कढ़ाई में आप प्याज, लहसुन, अदरक को फ्राई कर सकते हैं। एक दूसरा बर्तन जूठा करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे थोड़ा Recipe को जल्दी बनाना था इसलिए मैंने दो बर्तनों का इस्तेमाल किया। अब कुकर में रिफाइंड ऑयल और घी गर्म हो गया तो दो मिर्चा और दो तेज़ पत्ते का तड़का, जो कि हर इंडियन किचन के फेवरेट इंग्रेडिएंट्स होते हैं, तेज़ पत्ता और लाल मिर्च तड़के के लिए। अब तड़के को थोड़ा सा मिक्स कर लेना। मसाले के पेस्ट तैयार हो गया है, मशरूम भून के तैयार हो गए हैं। तो अब हमारा प्रोसेस जो है वो बहुत कम देर का बचा हुआ है। इसे बनने में टोटल आधा घंटा लगता है। तो ये मान के चलिए कि अगर आप आठ लोगों के लिए BOTI MUSHROOM बना रहे हैं तो आधा घंटे से चालीस मिनट आपको लगेगा सारी प्रिपरेशन करने में। मशरूम छिलने से लेके मशरूम के कुकर का प्रेशर निकलने तक में कम से कम चालीस मिनट लगता है। अब जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम खोलेंगे अपने मसालों का डब्बा। मसालों के डब्बे में बिल्कुल कॉमन मसाले आपको देखने को मिलेंगे। जो भी लोग सोचते हैं ना कि फाइव स्टार होटल या शादियों में और पार्टियों में जो बनता है उसमें कुछ स्पेशल चीज़ डाली जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, आप एक चीज़ कर सकते हैं कि जो ये मसालों का पेस्ट तैयार किया इसमें आप चार का-, काजू और चार बादाम को साथ में पीस दीजिए तो ग्रेवी और ज़्यादा थिक बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैंने मसालों के साथ चार काजू चार बादाम पीस, पीस दिया था, जो मैं आपको बताना भूल गई।
अब इसमें मिलाएंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और सबसे पहले मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट है वो है धनिया पाउडर, जो कि किसी भी ग्रेवी के लिए एकदम कंपलसरी होता है। छोटे वाले चम्मच से तीन चम्मच धनिया पाउडर डाला है। इसके बाद लाल मिर्च पाउडर, जो कि आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, मैंने छोटे चम्मच से दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। इसके बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और फिर मिलाएंगे घर का पिसा हुआ गरम मसाला छोटे वाले चम्मच से दो से ढाई चम्मच, और आप अगर बाज़ार का पीस कर पीस रहे हैं तो छोटे वाले चम्मच से तीन चम्मच मिलाइएगा। मेरे चम्मच का साइज़ बहुत छोटा है, इसलिए मैंने आपको दिखा दिया कि अगर आप बड़े चम्मच से जो मिलाते हैं तो उसमें एक चम्मच से सवा चम्मच काफ़ी होता है। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए और पाँच से सात मिनट के लिए ढक करके इसको भुनने दीजिए अनटिल ये तेल जो है ऊपर ना आ जाए। अब मैं आपका पाँच से सात मिनट वेस्ट नहीं करूँगी, पाँच से सात मिनट के बाद कैसा मसाला भुन गया वो दिखाऊंगी। तो पहले इसको ढक देती हूँ। अब अगर अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा और मशरूम की कौन सी Recipe देखना चाहते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। इसके बाद ऊपर से मिलाया है क्रीम, जो कि तुरंत के दूध से निकला हुआ मलाई है। अगर आपके पास अमूल क्रीम या कोई भी क्रीम नहीं है तो आप घर पे जो दूध आता है उसका जो मलाई हो वो निकाल करके आधा कटोरी मलाई डाल सकते हैं। ये ग्रेवी को क्रीमीनेस देता है। और जिन्हें क्रीम या दूध किसी भी तरह का चीज़ नहीं पसंद है किसी भी Recipe में, तो वो इसमें दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें हम मैंने कस्तूरी मेथी एक चम्मच डाल करके इसको मिक्स कर दिया है। जब भी हम कोई Recipe बनाते हैं ना तो पर्टिकुलर ज़रूरी नहीं है कि अगर जो वीडियो में बताया गया टू कॉपी उसी को फॉलो किया जाए। हर इंग्रेडिएंट्स का एक ऑप्शनल भी होता है। जैसे अगर आपको मलाई देख करके लग रहा है कि नहीं नहीं मलाई के बाद तो इसका टेस्ट ख़राब हो गया, आपको नहीं पसंद है मलाई, तो आप मलाई की जगह के पर नारियल का जो दूध आता है वो डाल सकते हैं। आप इसमें दही डाल सकते हैं, आप इसमें काजू का पेस्ट डाल सकते हैं। बेसिकली हमारा मोटिव क्या है, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगी कि मलाई की जगह क्या यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसको फिर से पाँच मिनट के लिए ढक करके भूनने देना है ताकि मलाई का जो क्रीम है ना, घी, वो ऊपर आ जाए। और उसके बाद इसमें पानी डालेंगे, एक से सवा कटोरी पानी, क्योंकि ये जो सब्ज़ी है BOTI MUSHROOM, इसकी ग्रेवी एकदम गाढ़ी बनती है। तो बस उतनी उतना ही पानी डालना है जिससे कुकर में प्रेशर बन जाए और सीटी लगा सकें। अब इसको मिक्स कर दिया और ऊपर से हल्का सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला छिड़क देंगे खुशबू के लिए। और कुकर को बंद करके फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे आपको इसमें चार सीटी ज़रूर लगानी है ताकि मशरूम खूब अच्छे से गल जाए, ताकि ग्रेवी का फ्लेवर मशरूम के अंदर तक आ जाए, ताकि ये ग्रेवी खूब गाढ़ी सी बने और बहुत टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। तो जब तक प्रेशर बन रहा है धनिया की पत्ती धुल करके धनिया पत्ती काट लीजिए ताकि इसकी गार्निशिंग हो सके। इसके साथ रोटी, नान, पूड़ी, जीरा राइस सब कुछ बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। तो मैंने बनाया है पूड़ी इसके साथ।
आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और कैसे बना मुझे ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो पाँच चार सीटी लगाने के बाद प्रेशर निकल गया और उसके बाद मैंने गर्मा गर्म सर्व किया और सिर्फ देखने में ही नहीं, ये खाने में भी बहुत टेस्टी बना था और इसकी ग्रेवी बिल्कुल शादी पार्टी और होटल वाली थी। तो अब नीचे चैनल के सब्सक्राइब बटन अगर रेड दिख रहा है तो प्लीज़ उसे क्लिक कर लीजिए और जाते जाते चैनल के प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। आप किसी भी एज ग्रुप के होंगे, आपको वहाँ ढेर सारी नॉलेजेबल वीडियो और यूज़फुल वीडियोस मिल जाएंगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये Recipe कैसी लगी, कमेंट करिएगा और हो सके तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से इसे ज़रूर शेयर करिएगा।